दोस्तों मैं आपके सरीर की सभी बीमारी दूर करेंगे तो बिल्कुल मत घबराईएगा तो मेरे भाई वीडियो अन तक जरूर देखिएगा और वीडियो अन तक देखेंगे तो सभी जनकारी मिलेगे बीमारी से दूर रहें तो चलिए इस कमाल की वीडियो को सुरू करते है सवाल नमबर एक दाद खाज खुजली एक जीमा चरक की बीमारी क्या होता है शरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा कि आप तक जनकारी पहुँचती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है गलत खाना खाने के कारण दही मचली एक साथ कभी खा लेते हैं भूल चुक से हम लोग तो चरक की बीमारी हो जाती है और ज्यादा दही मचली खाने से एक साथ दाद खाज खुजली की बीमारी और एक जीमा भी होती है सवाल नमबर दो दाद खाज खुजली कैसे तुरंत ठीक होता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा कि आप तक डाइडेट जनकारी जो है डक्टरी वाला मिलती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है नारियल तेल 100 गराम उसमें 10 गोली कपूर मिला कर धूप में 1-2 घंटा रख दें पुरा मिक्स करके उसके बाद में लगाने से सुबह सान दाद खाज खुजली मिर जाता है और कमदा कोहरा बैगण जीवन में भूल खरके भी नहीं खाना पड़ेगा नहीं तो जो लोग एस सब कमदा कोहरा बैगण खाएंगे उनको बीमारी कभी नहीं दाद खाज खुजली की मिठेगी सवाल नमबर 3 मिर्गी की बीमारी कैसे होता है और कैसे ठीक होता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा कि आप तक डेरेट जनकारी मिलती रहेगी और बीमारी मिर्टी रहेगी दोस्तों इसका सही अंसर है खाना खाने के तुरंट बाद पानी पीनस हैं मिर्गी की बीमारी होती है और जो लोग तिरफाला का चुर्ण खाना खाने के बाद में रात में नहीं खाते हैं उन्हीं लोग को इस सब बीमारी लगती है तो तिर फाला का चुर्ण जरूर खाएं और मिर्गी की बिमारी हम ऐसा के लिए मिटाएं दोस्तों सवाल नमबर चार पिर पौधा के परदूसन से कोन बिमारी सरीर में उत्पन हो जाती है तुरंत दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा कि आप तक जनकारी जो है डक्टरी वाला मिलती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है कोई-कोई ऐसा जंगली लकडी होता है उससे सबसे पहले लाकवा की बिमारी होती है इसलिए सबजी में सभी मसाला डाल करके बनाना चाहिए तब खाना चाहिए और लोसुन जरूर डालें और प्याज जो लोग नहीं डालते हैं उन्हीं को बिमारी लगती है सवाल नमबर पांच जैन्डिस की बीमारी गर्मियों में क्या होता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस जरूर कीजिएगा कि आप तक जैनकारी जो है डाइडेट मिलती रहेगी और बीमारी मिलती रहेगी दोस्तो इसका सही अंसर है एक तो अंड़ा गर्मी के मौसम में नहीं खाना चाहिए और मन कर दिया खाने को तो एक अंड़ा बनाएं और खाएं लेकिन उसमें निम्बू निचोर करके खाएं निम्बू नहीं डालने के कारण जो है ओ जैन्डिस की बीमारी हो जाती है दोस्तों कोई भी बीमारी जो होता है वो खान पान के जड़िये होता है खान पान अगर कंट्रोल से नहीं करेंगे तो हमारे पास से बीमारी बिलकुल नहीं जाएगे इसलिए जरूर खान पान पर ध्यान दें थेंकि दोस्तों जहां भी रहें बने रहें